बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ लाई हूँ बहुत ही ज़्यादा आसान और बहुत खूबसूरत सी Nose piece। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही में मुझे जो है इंस्टाग्राम पे आप लोग फॉलो करिए और फेसबुक पर भी आप मुझे फॉलो करिए। तो आप जो है मुझसे जो भी क्वेश्चन है या फिर जिस तरह का आप Abaya या Nose piece वगैरह सीखना चाहते हैं तो आप मुझे फ़ोटोज़ पे भेज सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम कुछ इस तरीके की आज जो है Hijab cap बनाने वाले हैं, साथ में हम Nose piece बनाएंगे। तो उसके लिए आपको सबसे पहले मेजरमेंट लेना होगा। तो आपको जो है यहाँ पे अपने सर की गोलाई नापनी है, तो आपको मेजर टेप लेके इस तरीके से गोल घुमाना होगा। तो हम ये जो नाप ले रहे हैं वो हमारी जो Hijab cap रहेगी उसके लिए हम यहाँ पे मेजरमेंट करेंगे। जो भी गोलाई आएगी उसमें से हम चार से पाँच इंच तक माइनस करेंगे इलास्टिक के लिए। तो बहुत ही Simple है, लेकिन ये जो Nose piece है बहुत खूबसूरत लगती है बनने के बाद में। तो यहाँ पे मैंने जो है जॉर्जेट का fabric लिया है, इसे मैंने यहाँ पे डबल करके रखा है। ये मैंने Nose piece के हिसाब से fabric को लिया है। अब इसकी चौड़ाई और लंबाई मैं आपको बताऊँगी। तो Nose piece की लंबाई हमारी जो है वो फोर्टीन इंच हमने यहाँ पे रखी है और ये चौड़ाई है जो कि थोड़ी ज़्यादा रहती है, तो मैंने यहाँ पे फिफ्टीन इंच रखी है। तो यहाँ पे जो है आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा Nose piece की लंबाई और चौड़ाई रख सकते हैं। तो इस तरीके से हमें जो है सबसे पहले इसे कट कर लेना है। और यहाँ पे हम जो है फोरहेड की भी कटिंग कर रहे हैं, यानी जो हम Nose piece के साथ Hijab cap बनाने वाले हैं उसकी हम कटिंग कर रहे हैं। तो उसके लिए हम यहाँ पे जो है चौड़ाई रखेंगे नाइन इंच तक और उसके बाद में हम इसकी लंबाई देख लेते हैं। तो लंबाई यहाँ पे एटीन पॉइंट फाइव इंच है। तो इस कैप के लिए बहुत ही कम कपड़ा लगता है और आप इस कैप को जो है अलग-अलग कलर में बना के रख सकते हैं। बहुत जल्दी ये कैप जो है वो रेडी हो जाती है और बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल भी रहती है। तो यहाँ पे मैंने जो है वो ब्लैक रेयॉन का fabric लिया है। आप चाहें तो कॉटन का कोई भी fabric ले सकते हैं। यहाँ साइड से हम सिलाई लगाएंगे बाद में, उसके बाद में इसे हम पलट लेंगे और फिर यहाँ पे हम स्टिच कर देंगे। तो यहाँ पे पलटने के बाद में हम जो है साइड में बिल्कुल यहाँ पे सेंटर में इलास्टिक लगाएंगे। देखिए यहाँ पे इस तरह। तो जब हम स्टिचिंग करेंगे तो आपकी समझ में अच्छी तरीके से आ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने जो है Hijab cap के लिए जो मैंने स्ट्रिप कट की है उसे हम लेंगे। इसे मैंने डबल फोल्ड किया, उसके बाद दोबारा फोल्ड किया है। यहाँ पे सेंटर पे बिल्कुल मार्क करेंगे इस तरीके से। और इसके बाद में हम यहाँ पे एक इंच पे निशान लगा देंगे। यहाँ पर भी हम एक इंच पे निशान लगाएंगे और इसे हम सेंटर से जॉइंट करेंगे। तो हमने जो ये जॉइंट किया है यहीं पे हमें सिलाई लगानी है। दूसरी तरफ भी हम सेम इसी तरीके से निशान लगाएंगे। पहले हाफ करेंगे, उसके बाद में एक एक इंच पे हम नीचे की तरफ मार्क करेंगे और यहाँ पे इस तरह हम क्रॉस करेंगे। देखिए इस तरह आपको निशान लगा देना है और जो हमने निशान लगाया उसी के ऊपर हम सिलाई करेंगे।
तो यहाँ पे देखिए मैंने इसके ऊपर सिलाई लगा दी है। अब ये जो एक्स्ट्रा fabric है उसे हम कट कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे कट कर दिया है। इसे मैं आपको पलट के बताती हूँ। देखिए यहाँ पे इस तरीके से ये दिखाई देगी। हमें जो है दोबारा से इसमें सिलाई लगानी है। तो मैंने यहाँ पे इसे पलट लिया है, लेकिन हम क्या करेंगे, यहाँ पे सिलाई करने के लिए इसे दोबारा से उल्टा करेंगे, यानी fabric को हम रॉन्ग साइड पे टर्न कर देंगे। देखिए इस तरह। तो दोबारा से मैंने इसे टर्न कर दिया है। अब यहाँ पे हम एक से डेढ़ इंच तक छोड़ देंगे और बाकी हिस्से पे हम सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पे जो मैंने निशान लगाया है यहाँ पे हमें जो है सिलाई लगानी है। और इस कैप को जो है आप थोड़ा सा अगर आप अपने हिसाब से चौड़ाई में ज़्यादा रखना चाहते हैं तो आप आराम से रख सकते हैं। और लंबाई हमने जो है हमारे हिसाब से ली है, आप अपना जब मेजरमेंट करेंगे उस हिसाब से आप रख सकते हैं। लेकिन मैंने जो ये नाप लिया है ये नॉर्मल जो है कैप के हिसाब से मैंने नाप लिया है, जो कि हर किसी को फिट आराम से हो जाएगी। तो यहाँ पे जो मैंने थोड़ा सा हिस्सा छोड़ दिया था यहीं से हम इसे टर्न करेंगे और यहाँ पे जो है हम इसका पॉइंट अच्छी तरीके से निकाल देंगे। अगर आपको ऐसा इस तरह पॉइंट नहीं बनाना है तो आप Simple भी आ, सीधा सिलाई करके भी रख सकते हैं या फिर एक साथ में फोल्ड करके भी सिलाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे इस हिस्से को हम बंद कर देंगे। तो मैं मेरे सब्सक्राइबर का जो है वो थैंक्स कहना चाहूँगी। बहुत बहुत जज़ाकल्लाह खैर। आप लोग मेरी वीडियो को बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा मुझे माशाअल्लाह कमेंट्स आते हैं facebook पे, इंस्टाग्राम पे कि आप लोगों को जो है मेरे Abaya की वीडियो, Hijab की वीडियो पसंद आती है। तो इसी तरह मुझे जो है सपोर्ट करते रहिए। तो यहाँ पे मैंने जो है इस कैप को देखिए इस तरह बनाया है। अब इतना करने के बाद में हमें यहाँ पे इलास्टिक लगानी होगी। तो इसका मेजरमेंट कैसे लेते हैं वो मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए जैसे कि आपने ये बना लिया है, इसके बाद में आपको इस गैप को फिल करना है, यानी आपको नापना है कितना है। तो जैसे ये चार इंच तक आ रहा है तो इलास्टिक को हम यहाँ पे लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो तरह की इलास्टिक आपको दिखाई है। एक पतली वाली है जो कि वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होती है, ज़्यादा स्ट्रेच होती है, और ये जो टाइट वाली है ये थोड़ी सी कम स्ट्रेच होती है। तो यहाँ पे हमें जो है तीन इंच की ज़रूरत है, लेकिन हम जो है वो चार इंच ही रखेंगे, यानी मेजरमेंट जब हमने किया था तो चार इंच आया था। हमने चार इंच टोटल उतना ही ले लेना है क्योंकि हमें साइड साइड से इसमें सिलाई लगानी है। तो हाफ हाफ इंच दोनों तरफ सिलाई में चला जाएगा। तो यहाँ पे मैंने देखिए मार्क किया है चार इंच पे, यानी जितना हमने मेजर किया था सेम उसी नाप से हमने यहाँ पे कट कर दिया है। यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे, ऐसे रखेंगे और यहाँ पे रखने के बाद में हम सिलाई लगाएंगे। तो बीच का जो हिस्सा रहेगा वो हमें तीन इंच तक रेडी मिलेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले हम इसे इस तरह रखेंगे और इस पे जो है हम डबल करके सिलाई लगाएंगे। अगर आपको इस तरीके से नहीं इलास्टिक को लगाना है तो जब हमने क्रॉस में करके इसमें साइड में सिलाई लगाई उस वक्त भी आप इलास्टिक को पहले से ही जो है अंदर की तरफ करके सिलाई लगा सकते हैं। मुझे आपको जो है वो डिटेल में बताना था, इसलिए मैंने यहाँ पे ऊपर की तरफ से इलास्टिक को लगाया है। एक तरफ हमने अटैच किया है, अब हम दूसरी तरफ भी इसी तरह रखते हुए इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। यहाँ देख सकते हैं आप कि अगर यहाँ से हम मेजर करेंगे तो तीन इंच तक हमें मिल जाएगा, क्योंकि ये स्ट्रेच होती है इसलिए ये हमारे जो है सर के हिसाब से बिल्कुल परफेक्ट बैठेगी। तो देखिए मैं आपको दोबारा से बता देती हूँ। तो यहाँ पे हमें देखिए इस तरह रखना है और इलास्टिक को हम यहाँ पे अंदर की तरफ करेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारे पास जो है वो कितनी इलास्टिक बची है। अगर आपके पास थोड़ी सी ज़्यादा है तो आप अंदर ही रहने दीजिए, कभी आपको अगर ये कैप टाइट वगैरह हुई तो आप लूज़ कर सकते हैं। तो इलास्टिक को आप थोड़ी एक्स्ट्रा ही जो है वो छोड़ सकते हैं यहाँ पे। तो हमारी जो Hijab कैप है बन के बिल्कुल रेडी हो गई, आप देख सकते हैं माशाल्लाह बहुत अच्छी दिख रही है। और जब आप इसे पहनेंगे तो बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि आपने फुल जो है कैप पहनी है या फिर हाफ पहनी है, क्योंकि सामने से वो बहुत ही प्यारी लगती है। और इसके साथ में हम अब Nose piece को रेडी करेंगे, जो कि हमने कटिंग कर ली थी स्क्वायर में। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, देखिए इस तरह मैंने दो फैब्रिक को रखा है, क्योंकि ये जॉर्जेट का फैब्रिक है, पतला जो दुपट्टे का होता है। आप अगर कॉटन के फैब्रिक में बना रहे हैं या क्रैप वाले फैब्रिक में बना रहे हैं तो आप सिंगल ही रखिए। तो यहाँ पे हम इसे पहले इस तरह डबल रखते हुए बिल्कुल किनारे पर से सिलाई लगाएंगे। देखिए इस तरह मैंने इसके ऊपर सिलाई लगाई और मैंने थोड़ा सा जो है गैप बीच में छोड़ दिया था। अब हम इसे यहाँ से पलट लेंगे सीधा करने के लिए। तो इसे मैंने सीधा किया है। अब इसमें हम पॉइंट निकालेंगे, देखिए इस तरह से। अगर आप जो है वो Simple फैब्रिक में बना रहे हैं, कॉटन वगैरह में या फिर क्रैप में, तो आप बस साइड साइड से बारीक से सिलाई उस पर चारों तरफ कर दीजिए। तो यहाँ पे मैंने जो है वो पतला दुपट्टे का फैब्रिक लिया, इसलिए मैंने यहाँ पे इसे डबल किया है। और फिर अब हम इसे दोबारा से एक और सिलाई लगाएंगे ताकि हमारी जो Nose piece है उसके अंदर अच्छी तरह से फिनिशिंग आ जाए। तो यहाँ पे बिल्कुल किनारे पर से हमें सिलाई करनी है। तो यहाँ पे देखिए हमने इसकी फाइनल सिलाई भी कर दी है और हमारी जो ये Nose piece है अब जो है वो बन के रेडी हो गई है। तो हमने चारों तरफ से इस पर सिलाई लगा दी है। तो दोबारा से मैं आपको यहाँ पे इसका मेजरमेंट बता देती हूँ, क्योंकि हमने जब सिलाई की थोड़ा सा फैब्रिक हमारा अंदर की तरफ गया है। तो यहाँ पे हमें जो है इलास्टिक लगाना, तो इलास्टिक के लिए हमें यहाँ पे चौड़ाई लंबाई वापस से देख लेना है, क्योंकि ये दिखने में बिल्कुल स्क्वायर लग रही है लेकिन स्क्वायर नहीं है। तो जो चौड़ाई वाला हिस्सा रहेगा वहाँ पे हमें इलास्टिक को लगाना होता है। लंबाई हम यहाँ पे थोड़ी सी कम रख रहे हैं, लेकिन जो हमारा चौड़ाई वाला हिस्सा रहेगा उस हिसाब से हमें जो है यहाँ पे मार्किंग करनी होगी इलास्टिक लगाने के लिए। तो ये भी मैं कहूँगी कि आप अपने हिसाब से रखिए जितना आपको आ, सही लगे चौड़ाई में। तो इलास्टिक कैसे लगाना है वो मैं आपको बताती हूँ। तो यहाँ पे जो है हम मेजर करेंगे। देखिए यहाँ पे एक कान से दूसरे कान तक हमारी ये Nose piece रहती है और बीच में यहाँ पे जो गैप रहता है उस हिसाब से हम यहाँ पे इलास्टिक को रखेंगे, लेकिन जितना हमारा मेजरमेंट आया उतना नहीं रखेंगे हम, यहाँ पे इलास्टिक को थोड़ा सा ज़्यादा रखेंगे, क्योंकि जब हम जूड़ा वगैरह बनाते हैं तो हमें जो है थोड़ा सा और बड़ा ही चाहिए। तो यहाँ पे अगर आप चाहें तो लूज़ वाले इलास्टिक रख सकते हैं। तो इलास्टिक आप थोड़ी सी ज़्यादा यहाँ पे रखिए, बिल्कुल मेजरमेंट के हिसाब से मत रखिए, वरना आपकी जो Nose piece है वो बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगी। और जब आप जो है Nose piece में इलास्टिक को लगाएं तो इलास्टिक को थोड़ा एक्स्ट्रा ही रखिए। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक तरफ इलास्टिक को अटैच कर दिया है और फिर दूसरी तरफ भी हम यहाँ पे इसे अटैच कर देंगे। और जो एक्स्ट्रा रहेगी वो हम कट नहीं कर रहे हैं, एक्स्ट्रा हमने यहाँ पे छोड़ दिया है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा आसान है इस तरह की Nose piece बनाना। अगर आपको डोरी वगैरह नहीं कंफर्टेबल है तो आप जो है इलास्टिक इस तरह लगा के यूज़ कर सकते हैं। तो हमारी जो है यहाँ पे हाफ Hijab cap भी आप इसे कह सकते हैं, मैंने इसे रेडी किया है। और जो हमारी सिलाई वाला हिस्सा रहेगा वो पीछे रहेगा और जो यहाँ पे फोल्डिंग वाला हिस्सा है फैब्रिक का वो हम सामने रखेंगे। तो आपको पहनना देखिए इस तरीके से बहुत ज़्यादा ईजी है, इस तरह Hijab cap बना के आप इसे पहन सकते हैं। तो यहाँ पे हम जो है इस तरह इसे पहनेंगे बिल्कुल कान के साइड में। देखिए सामने की तरफ से आप कोई बोल ही नहीं सकता कि हमने Hijab cap नहीं पहनी है। आजकल जो है बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड में है इस तरह की Hijab cap और जो है वो Nose piece. Nose piece को बस आपको इस तरह पहन लेना है। यहाँ पे हम इसे ऐसे करेंगे और हमारी जो इलास्टिक है उसे हम थोड़ा सा ऊपर की तरफ उठा देंगे, यानी जूड़ा वगैरह अगर रहेगा उसके ऊपर से हम लेंगे। तो आप देख सकते हैं इसका लुक बहुत प्यारा लग रहा है। तो आप लोग भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। मैं तो कहूँगी इस तरह की आप बना के घर पे जो है रखिए Nose piece, आपके लिए बहुत ज़्यादा आसान रहेगी। तो आप देख सकते हैं पहनने के बाद में कुछ इस तरह ये दिखाई देती है। तो अब हम इसके ऊपर दुपट्टा जो है वो बांधेंगे। तो देखिए किस तरह आपको Scarf को लेना है, या फिर आप दुपट्टा अगर ले रहे हैं तो इस तरह आपको पहले फोल्ड करना है सामने की तरफ से और यहाँ पे इस तरह हम इसे रखेंगे। तो कैप हमको जो है इतनी दिखानी जितनी आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। और फिर इसे हम अंदर की तरफ करेंगे और यहाँ पे हम पिन लगा देंगे। देखिए यहाँ पे हमने पिन से इसे अच्छी तरह बिठा दिया। उसके बाद में हम इसे नीचे की तरफ से घुमाएंगे, यानी Nose piece को हम बाहर की तरफ रखेंगे। और यहाँ पे जैसे आप दुपट्टा नॉर्मली रैप करते हैं या आपको Scarf जिस तरह देना पसंद है, जितनी इसके अंदर प्लेट्स वगैरह बनानी है तो आप उस तरह कर सकते हैं और पिन अप करते जाना है साथ में। तो जितना लंबा दुपट्टा है उस हिसाब से हम यहाँ पे इसे घुमाते जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसे अच्छी तरीके से जो है वो दुपट्टा बांध दिया है और यहाँ पे हम लास्ट में पिन लगा देंगे और इसे लास्ट में हम अटैच करेंगे। तो हमने यहाँ पे देखिए दुपट्टे को भी इस तरह लपेट दिया है, Nose piece आप देख सकते हैं, इसे बाहर निकाल देंगे और पहनने के बाद में इसका लुक देखिए कुछ इस तरीके से दिखाई देता है। यहाँ पे अगर पॉइंट बनाना है तो आप जो है अलग से यहाँ पे पिन लगा सकते हैं। तो दुपट्टा भी आप अपने हिसाब से जो है इसके अंदर पहन सकते हैं। और अगर आपको कुछ कलर में पहनना है या फिर आप Hijab cap को अलग लुक देना चाहते हैं, अलग कलर में आपको अंदर से पहनना है, या फिर अगर आप ईरानी चादर वगैरह पहन रहे हैं तो उसके अंदर भी आप इस तरीके का छोटा सा Hijab कैप जो है वो बना के पहन सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए आप इसका फाइनल लुक देख सकते हैं। दुपट्टा मैंने कुछ इस तरीके से इसके ऊपर बांधा है। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की मेरी वीडियो जो है वो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी, क्योंकि ख़ासकर मैंने जो है यहाँ पे Hijab कैप बनाई है वो इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। आप खुद एक बार बना के ट्राई करिएगा और कमेंट करिएगा।
उसके बाद में आप मुझे कमेंट।
तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए दुआओं में याद रखें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और मुझे फेसबुक पे और इंस्टाग्राम पे आप लोग ज़रूर फॉलो करिए। आपको जो है वहाँ पे अगर मुझसे कोई भी बात करनी है, कुछ भी आपको पूछना है तो आप मुझे जो है इंस्टाग्राम पे डायरेक्ट मुझसे बात कर सकते हैं। और आपको अगर अलग टाइप का कुछ Abaya या फिर Hijab कैप या Scarf वगैरह बनाना है तो आप मुझे उसकी फ़ोटो भी इंस्टाग्राम पे सेंड कर सकते हैं। तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए दुआ में याद रखें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।